दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने टीवेस स्पोर्ट की अच्छी चीजें आपको बताए थी मैंने पांच पॉइंट्स उसमें कवर किये थे जो इस बाइक को वाकई में पॉफेक्ट बनाते हैं अगर आपको देखना है तो उपर आई बटन को चेक करेंगा वीडियो के लिंक मिल जाएगी लेकिन आज की इस वीडियो में मैं इसके नेगेटिव पॉइंट आपको बताने वाला हूँ इसमें कई साथी कमिया हैं वाकई में और यकीनन मैं आपको बताओं इसमें से कुछ कमियां ऐसी हैं जो मुझे महसूस हुई हैं मैं आपके साथ साजा करूँगा और ज़्यादातर कमिया जह हैं वो आपने ही बताई है मतलब user report जो आई है उसके recording मैं आपसे share करूँगा आपका experience बहतर होगा बस वीडियो को like और channel को subscribe करिएगा पहला point मैं बताता हूँ जो मेरे हिसाब से है वो यह है कि इस bike को जब मैंने चलाया तो मुझे एक चीज़ की कमी लेगी वो इसकी braking को लेगे इसमें SBT मिलता है synchronized braking technology मिलती है पिछला brake लगाएंगे तो अगला brake साथ में काम करेगा लेकिन जो confidence build होना चाहिए braking के दौरान वो नहीं मिल पाता है और सबसे बड़ी बात कि option के रूप में भी इसमें कोई भी disc brake का विकल्प नहीं मिलता है और यकीन मानिए कि आप SBT पे भरोसा मत करिएगा जब आपको इसमें brake इस्तेमाल करना है तो आप दोनों brake एक साथ apply करिए आपको braking ठीक ठाक मिलेगी और company अगर इसमें सुधार करती तो ये बाइक और भी perfect होती अब मैं दूसरा अपना experience आप से बता रहा हूँ वो है vibration का इस bike को जैसे आप 50 के उपर speed पे लेके जाएंगे तो आपको handle पे और नीचे paddle पे दोनों जगा आपको vibration feel होगा खैर ये बहुत बड़ी समस्या नहीं है लेकिन मुझे लगा कि मैं आपके साथ साजा करूँ क्योंकि vibration ज़्यादा तर bikes में मिलता है जो कि अब इस tvs sport में पहले से और अपकी जो models आया है 2024 के उसमें भी ये चीज़ देखने को मिलेगी आपको ठीक है अब अगला point मैं आपको बता रहा हूँ अब वो आप लोग के हिसाब से बहुत से users ने इस चीज़ को claim किया है कि अगर आप इस bike से लंबी दूरी तै करते हैं तो इसका sitting comfort उतना अच्छा नहीं है कि आप इससे 100-500 km continue चला पाएं वैसे तो मैं recommend करूँगा कि अगर आप बहुत लंबी दूरी तै करते हैं तो फिर ये bike आपके लिए सही नहीं रहेंगी stop suddenly on slowing down ये बात कितनी हद तक सही है ये आप comment में बताएगा बहुत से users हैं जिनके पास TVS sport है उन्होंने इस चीज़ को बोला है कि अगर वो अचानक से bike को slow करते हैं भले ही वो clutch दबाय रहें लेकिन अचानक से bike को slow करते हैं तो engine बंद हो जाता है और फिर उनको जो है clutch दबा करके engine को restart करना पड़ता है ये बात कितनी हद तक सही है ये आप लोग बताएगा क्योंकि ये चीज मेरे साथ तो नहीं हुई है लेकिन जादा तर लोगों ने इस चीज़ को claim किया है कि ऐसी problem इसमें है बताएगा अगला point मैं आपको बताता हूँ वो है mileage को लेके अब देख 55, 55 ये mileage इसका रहता है अब ये मेरा personal opinion भी है प्लस आप लोगों ने भी बहुत सारे user review में इस चीज़ को बोला है अब ये बात भी कितनी हद तक सही है अगर आप के पास sport है तो आप बताएगा कि आप कितना mileage में से निकाल लेते हैं अगर आप comment करेंगे तो लोग comment में आकर आपके comment पढ़ेंगे और उन्हें जो है बहुत health मिलेगी कि भाई वाकई में इसका mileage कितना आ रहा है मेरे हिसाब से जो मैंने बताया वो mileage में मिलता है इससे heavy mileage का मतलब ये है कि फिर आप eco speed में चलाएए 40 कूपर आपके speed जानी ही नहीं चीए तब आप बहतरीन mileage निकाल आती है तो ये भी आप लोगों की तरब से ही report करी गई है आप लोगोंने बताया है कि इंजन इसका बहुत हीट होता है तो ठीक है मैं इसको बहुत बड़ा point नहीं मानूँगा इसलिए क्योंकि जादतर bikes के engine हीट होते हैं तो ये चीज इसमें भी लागू है अब ये सारे points ह अब मैं आपको बताता हूँ एक और point जो मैंने feel किया है वो ये है कि इसमें जो power मिलती है ना engine में वो single अकेले चलने के लिए बहुत अच्छी power है कहीं से कोई दिक्कत परशानी नहीं है लेकिन अगर आप दो लोगों के साथ चलते हैं और कभी अगर emergency पढ़ गए तीन होगा आपको लगेगा कि यार power और होता है इस बाइक में ना तो मज़ा आता अब जैसे माली जे पहारी जगों पर आप रहते हैं और दो लोगों के साथ चल रहे हैं तो फिर आपको थोड़ी बहुत struggle करनी पड़ेगी मतलब accelerator का इस्तमाल जादा करना पड़ेगा फिर आप इससाफ से feature भी बहुत तगड़े से कट की हैं इसमें कोई भी modern feature आपको नहीं मिलता जैसे fully digital आपको meter नहीं मिलेगा LED headlight नहीं मिलेगी और मतलब Bluetooth connectivity वेगरा ये सारी चीज़ें आपको इसमें नहीं मिलेंगी तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि इसमें modern feature आपको नहीं इस चीज़ के लिए मैं sure नहीं हूँ लेकिन price cutting इस bike में कई जगा देखने को मिलती है और अगली चीज़ जो मैंने feel की है वो fit and finish जो इसकी build quality है अच्छी है बट मैं ये चाहता हूँ कि ये daily commute bike है न तो इसकी build quality और भी बेहतर की जा सकती है तो ये points है negative जो की TVS sport में जो मेरे कुछ points थे और कुछ points आप लोगों के थे जो की user review से निकल कर बाहर आएं आप ही कोई reports बताती है तो आप बताईए का comment में कि जितने भी points मैंने बता है उसमें से कितने सहीं और कितने गलत हैं साथ ही साथ अगर consider कर रहे हैं इस bike को लेने की तो आप ले सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है बस एक बार टेस्टराइड जरूर ले लिजेगा ताकि आप सारी चीजें खुद से चेक कर पाएं और टेस्टराइड का कोई भी पैसा नहीं लगता है आप इसी इसका ध्यान रखें और अपना ख्याल रखें कोई doubt हो तो comment में हमसे पूछ लें